हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Profit study में। तो आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि East Central Railway का फाइनली आपका 2022 में अप्रेंटिसशिप का नोटिफिकेशन का भर्ती कब तक रिलीज़ किया जाएगा, इस साल आएगा या फिर 2023 के जनवरी फरवरी मंथ में देखने को मिलेगा, तो सारा डिटेल कवर करने वाले हैं। इससे पहले वाले वीडियो में हम लोगों ने साउथ रेलवे अप्रेंटिसशिप का जो अगर बात करें तीन हज़ार एक सौ चौवन पोस्ट पर जो अप्रेंटिसशिप का भर्ती का नोटिफिकेशन आया था उसका फाइनली फर्स्ट joining के रिगार्डिंग मेरिट लिस्ट पब्लिक किया जा चुका है। तो जो लोग भी कैंडिडेट्स उस वीडियो को नहीं देखें तो डिस्क्रिप्शन चेकआउट कर लीजिएगा, वहां से जाके आप इजीली देख सकते हैं। तो सभी कैंडिडेट से रिक्वेस्ट है कि ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कर दिए थे ताकि सभी लोगों तक ये वीडियो पहुँच जाए। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे फर्स्ट टाइम है सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि इसी तरह वीडियो का इन्फॉर्मेशन आप सभी को मिलती रहे। East Central Railway, इससे प्रीवियस भी Southern railway के पहले में हम लोग ने देखा था कि East Central Railway का ऑफिशियल कटऑफ हम आपको दिखाए थे। डिवीजन वाइज कि आपका dhanbad डिवीजन में कितना गया, samastipur डिवीजन में कितना गया, danapur में कितना गया, पंडित दीनदयाल उपाध्याय में कितना गया, तो ऐसे करके हम यहाँ पे ट्रेड वाइज भी कटऑफ देखे थे। तो आज फाइनली इस, इस वीडियो में कवर करेंगे कि नया अप्रेंटिसशिप का भर्ती का नोटिफिकेशन कब तक आ सकता है, कितना फॉर्म भरा गया था, जो आपका 2021 में जो इसका नोटिफिकेशन आया था उसमें कितना फॉर्म भरा गया था और ऑल ओवर कितना वैकेंसी रिलीज किया गया था, इसके बारे में भी हम डिटेल से यहाँ पे चर्चा करेंगे। और डिवीजन वाइज कट ऑफ, तो कट ऑफ के रिगार्डिंग आप मैं प्रेफरेंस करूंगा कि यहाँ पे जो प्रीवियस वीडियो आप जाके देख सकते हैं वहाँ पे आपको डिटेल के साथ ट्रेड वाइज यूनिट वाइज यहाँ पे कट ऑफ आपको बताया गया है। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं और आपको लेके चलेंगे। सबसे पहले हम आपको बताएंगे कि इसमें कितना Form Fill किया गया था 2021 वाले अप्रेंटिसशिप के भर्ती के नोटिफिकेशन पे।
तो ये देखिए फाइनली आपका ऑफिशियल डेटा है, थोड़ा सा क्लियर नहीं दिख रहा होगा, आप आप सभी समझने का कोशिश करिएगा। यहाँ पे अगर बात करें कि number of eligible candidate apply for division division wise, trade wise and category wise under the apprenticeship eight, यहाँ पे देखिए इक्कीस बाईस सेशन के रिगार्डिंग हरनौत में बात करेंगे तो टोटल यहाँ पे आपको आपको देखने को मिला इलेक्ट्रिकल, फिटर, मैकेनिस्ट और वेल्डर चार ट्रेड को मिलाकर चार सौ फॉर्म भरे गए थे। कहाँ से? आपका कैरेज रिपेयर वर्कशॉप हरनौत की तरफ से। वहीं अगर नेक्स्ट बात करते हैं मैकेनिकल वर्कशॉप samastipur से, तो यहाँ पे आपका इलेक्ट्रीशियन, फिटर, मैकेनिस्ट और वेल्डर जो आपका गैस इलेक्ट्रिक दोनों को मिलाकर यहाँ पे चार सौ अंठावन फॉर्म भरा गया था। चार सौ आपका हरनौत में और samastipur में आपका चार सौ अंठावन फॉर्म। नेक्स्ट अगर देखते हैं तो नेक्स्ट आप देख सकते हो पंडित पंडित दीनदयाल उपाध्याय, जिसमें अगर टोटल बात करेंगे तो इलेक्ट्रीशियन, फिटर, मैकेनिस्ट और आपका एक मैकेनिस्ट है और आपका ग्राइंडर से है एक, उसका mechanical motor vehicle, mechanical desert, turner और वेल्डर, इन सभी ट्रेड से मिलाकर यहाँ पे एक हज़ार चालीस फॉर्म भरे गए थे। तो आपका उधर हो गया था आठ सौ अंठावन फॉर्म प्लस आपका एक हज़ार चालीस फॉर्म इधर हो गया। चलिए नेक्स्ट डिवीजन को यहाँ पे देखते हैं। तो नेक्स्ट आता है हमारा sonpur डिवीजन। sonpur में अगर बात करेंगे तो ब्लैक स्मिथ ट्रेड भी आपको देखने को मिलेगा, कारपेंटर है, फीटर है, पेंटर है और वेल्डर है। अगर इसमें टोटल फॉर्म का बात करेंगे तो मात्र एक सौ छियासठ कैंडिडेट ही फॉर्म अप्लाई कर पाए थे। अगर वहीं बात करते हैं samastipur डिवीजन से, तो samastipur में आपको अच्छा खासा यहाँ पे ट्रेड देखने को मिलेगा। एक बार आपको हम नाम बता देते हैं सभी का। पहला आपका कारपेंटर, उसके बाद इलेक्ट्रीशियन, और इलेक्ट्रॉनिक्स या फिर mechanical fitter, laboratory assistant, mechanical diesel, painter general से, टर्नर और वेल्डर गैस इलेक्ट्रिक से। देखिए कारपेंटर में मात्र एक Form Fill किया गया था, वो भी सिर्फ ओबीसी कैटेगरी से। टोटल फॉर्म का बात करें तो छः सौ पंचानवे फॉर्म भरा गया था आपका samastipur डिवीजन से। चलिए नेक्स्ट अगर यहाँ पे डिवीजन को देखते हैं तो नेक्स्ट आपका डिवीजन आपके सामने आता है जो आपका dhanbad डिवीजन है। कौन सा dhanbad डिवीजन के बारे में देखते हैं तो यहाँ पे देखिए कारपेंटर और आपका कारपेंटर के बाद आता है fitter, machinist, mechanic diesel fitter से, और टर्नर है, वेल्डर गैस इलेक्ट्रिक है और वायरमैन है। तो टोटल यहाँ पे बात करेंगे तो सात आठ ट्रेड आपको देखने को मिल रहा है। और यहाँ पे देख सकते हो कि अनरिजर्व में दो, ओबीसी में दो, एससी में चार और एसटी, एसटी और ईडब्ल्यूएस में कोई भी Form Fill नहीं किया गया। टोटल अगर dhanbad डिवीजन से बारह सौ नौ कैंडिडेट ने फॉर्म अप्लाई किया था अप्रेंटिसशिप के रिगार्डिंग इक्कीस बाईस सेशन में। ठीक है, अभी बाईस तेईस का नहीं आया है, बाईस तेईस का हम बताएंगे वीडियो के एंड में कि कब तक इसका नोटिफिकेशन देखा जा सकता है। danapur से बात करें तो danapur में आपको अच्छा खासा यहाँ पे ट्रेड को फॉलो किया गया है। कारपेंटर है, इलेक्ट्रीशियन है, इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक्स है, फीटर है, फोर्जिन में हीट ट्रीट हीट ट्रीटर है। तो देख लीजिए फोर्जिन का बहुत कम आता है, मैकेनिकल डीजल है, पेंटर है, रेफ्रिजरेटर एंड एसी मैकेनिक है, वेल्डर है और फाइनली आपका वायरमैन है। इन सभी से अगर भर्ती का बात करें, यहाँ पे Form Fill का बात करें तो danapur से सात हज़ार एक सौ अट्ठासी पोस्ट पे यहाँ पे अप्लाई किया गया था। इतना फॉर्म अप्लाई किया गया था सिर्फ danapur से, जो अभी तक का सबसे ज़्यादा देखने को मिल रहा है। चलिए नेक्स्ट आपका कवर करते हैं पंडित दीनदयाल उपाध्याय। आई थिंक ये आपका लास्ट डिवीजन है। इसमें अगर बात करें तो electrician, electronics mechanics, fitter, M M T M, देखिए एम एम टी एम भी जल्दी देखने को नहीं मिलता है, मैकेनिस्ट, मैकेनिक डीजल और आर ए सी से है आपका, टर्नर है, वेल्डर गैस इलेक्ट्रिक से, वायरमैन से। अगर इसमें देखोगे तो छः हज़ार छः सौ बिरासी form six six eight two form fill up किया गया था। टोटल फॉर्म का बात करें कि टोटल फॉर्म यहाँ पे कितना भरा गया था इक्कीस बाईस सेशन के रिगार्डिंग East Central Railway से, तो यहाँ पे आप देख सकते हो टोटल फॉर्म आपका सत्रह हज़ार भरा गया। कितना? सत्रह हज़ार आठ सौ अड़तीस फॉर्म भरा गया। ये ऑफिशियल डेटा है जिसमें आप देख सकते हो सबसे पहले हम लोगों ने देखा था चार सौ, फिर चार सौ अंठावन, फिर एक हज़ार चालीस, फिर एक सौ छियासठ, फिर छः सौ पंचानवे, बारह सौ नौ, अभी हाल फिलहाल देखें सात हज़ार एक सौ अट्ठासी देखें danapur से, और छः हज़ार छः सौ बिरासी आपका देखें पंडित दीनदयाल उपाध्याय डिवीजन से। तो यहाँ पे सत्रह हज़ार आठ सौ अड़तीस फॉर्म भरा गया था टोटल ऑल ओवर इक्कीस बाईस सेशन में। आप चलिए ये बताते हैं कि आपको कितना यहाँ पे नोटिफिकेशन आया था और अगला भर्ती आपको कब तक देखने को मिल सकता है। देखिए अगर East Central Railway का वैकेंसी का बात करें तो दो हज़ार इक्कीस बाईस में इसका नोटिफिकेशन आया था छः दस दो हज़ार इक्कीस को, और इसका लास्ट डेट था जो पाँच ग्यारह दो हज़ार इक्कीस इसका Form Fill का डेट रखा गया था। तो आई थिंक अभी तक इसका नोटिफिकेशन आ जाना चाहिए था, क्योंकि अगर बात करेंगे तो 6 अक्टूबर को ही दो हज़ार इक्कीस का बात करें, 6 अक्टूबर को ही इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ गया था अप्रेंटिसशिप के रिगार्डिंग, और यहाँ पे फाइनल 5 नवंबर तक ऑनलाइन Form Fill करने का आवेदन था। तो देखिए हो सके आने वाला दिसंबर एंड होते होते तक इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ जाए अप्रेंटिसशिप के रिगार्डिंग। अगर यहाँ पे बात करेंगे तो टोटल आपको बाईस सौ छः पोस्ट पे निकाला गया था। देखिए अभी जो भी भर्ती आ रहा है टोटल आपको दो हज़ार से ज़्यादा पोस्ट देखने को मिल रहा है, और दो हज़ार छः पोस्ट पे यहाँ पे कितना आपका टोटल फॉर्म भराया था, सत्रह हज़ार आठ सौ।
छत्तीस या अड़तीस इसी तरह कुछ था, डिवाइड बाई बाईस सौ छः। आप सब यहाँ पे अंदाज़ा लगा सकते हो कि एक सीट पे कितने कैंडिडेट यहाँ पे आ रहे हैं। अगर इसका ऑफिशियल कट आप नहीं देखे तो डिस्क्रिप्शन चेकआउट कर लीजिएगा, वहाँ पे आपको लिंक मिल जाएगा। आप इसके पिछले दिन ही हम इसके ऊपर डिटेल से चर्चा किए थे कि डिवीजन बाई ट्रेड बाई यहाँ पे कितना कट ऑफ गया था, अनरिजर्व ओबीसी एस टी या फिर ईडब्ल्यूएस जिस भी कैटेगरी से हम बात कर रहे हैं। तो आई थिंक इस वीडियो में हमने अभी तक East Central Railway के सारा कुछ डिस्कस कर लिया, कट ऑफ से लेकर नई भर्ती कब आएगी, टोटल पिछले फॉर्म में कितना, पिछली भर्ती में कितना फॉर्म भराया गया था, सारा कुछ हम लोग ने देख लिया। अगर आपका कोई स्पेशल अगर कोई डाउट है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ लीजिएगा। देखिए अधिकतर का डाउट है Eastern Railway के joining के रिगार्डिंग। देखिए आरटीआई ऑलरेडी किया गया है, बस कुछ दिन वेट कर लीजिए, जैसे ही आता है हम आपको जरूर जरूर अपडेट कर देंगे। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा ताकि सभी लोगों तक पहुँच जाए। लाइक करके अगर चैनल पर फर्स्ट टाइम है सब्सक्राइब करके बेल बटन ऑन कर दीजिए। चलिए मिलेंगे आपसे नई भर्ती नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।